कुछ फल ऐसे होते हैं जो फल के रूप में तो स्वादिष्ट लगते ही हैं लेकिन सुखने के बाद सेहत के लिए और गुणकारी साबित होते हैं अंजीर भी उनी फलों में से एक है इसे फल और ड्राइफरूट दोनों प्रकार से खाया जाता है यह फल जितना स्वादिष् ही है इसलिए मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि अंजीर क्या होता है अंजीर खाने के क्या क्या फाइदे होते हैं ज्यादा अंजीर खाने से क्या नुकसान हो सकता है अंजीर कितने दिन तक खाना चाहिए और सबसे जरूरी अंजीर खाने का सही समय और तरीका क्या जिससे आपको बिना किसी नुकसान के पूरा फाइदा हो अब आप अपने स्वास्त से जूरी सभी जानकारी के लिए हमारे वेबसाइट infoha4.com पे जाकर ले सकते हैं अंजीर क्या है अंग्रेजी में इसे फिक कहा जाता है जबकि इसका बैग्यानिक नाम फिक्स कैरिका है बैग्यानिक तोर पर माना जाता है कि यह फेर फिक्स प्रजाती से संबंधित है और शेहतूत परिवार का सदस्य है इसके फल का रंग हलका पीला होता है जबकि पकने के बाद गहरा सुनहरा या बैंगनी हो सकता है अंजीर के पेड़ की छाल चिकनी और सफेद रंकी होती है इसका पेड़ मुख्य रूप से सूखे और धूप वाली जगह पर तेजी से उगता है और जड़ बेहत गहरी होती है साथ ही यह पहारी छेत्र में भी आसानी से पनप सकत है इसके पेड़ की उचाई साथ से दस मीटर तक हो सकती है ऐसा माना जाता है कि अंजीर के एक पेड़ की उम्र करीब सौ वर्स होती है हिमाले और शिवालिक एरिया में यह बहुत आयत पाय जाते हैं इरान भारत और मध्यपूर्व के देशों में रहने वाले इसका सेवन अधिक मात्रा में करते हैं अब जानते हैं अंजीर के फाइदे क्या क्या हो सकते हैं अंजीर के फाइदे अंजीर के सेवन से स्वास्थे को ठीक रखा जा सकता है साथ ही अगर कोई बिमारी है तो लक्षणों को कुछ हद तक कम किया जा सकता है हां अगर कोई गंभीर पर भी किये गए हैं पहला पाचन और कब्ज के लिए अंजीर के फाइदे अंजीर का सेवन करने से पाचन तंत्र अच्छी तरह काम कर सकता है और कब्ज की समस्या से बचा जा सकता है पाचन तंत्र को बहतर करने के लिए दो तीन अंजीर को रात भर के लिए पाने में भिवो कर रख दें और अगली सुबह ऐसे ही या फिर शहद के साथ खाएं पाचन तंत्र को बहतर करने और कब्ज से रहत पाने के लिए फाइवर की जुरुत होती है वहीं अंजीर में प्रचूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है इसलिए जब अंजीर का सेवन किया जाता है तो इ इसकी पुष्टी NCBI की वेब साइट पर प्रकाशित रिसर्च पेपर से होती है दूसरा है हिर्दय के लिए अंजीर के फाइदे चूहों पर किये गए एक परिक्षन से पता लगा है कि अंजीर का सेवन करने से लिपिट प्रोफाइल में सुधार आ सकता है इस सर्च में यह कोशिकाओं से पैदा होने वाले जोखिम को कम कर सकता है तीसरा है कम वजन के लिए अंजीर के फाइदे अगर कोई वजन कम करने के बारे में सोच रहा है तो अंजीर की मदद ले सकता है अंजीर में फाइबर की मात्रा अधिक होती है और कैलोरी कम होती है साथ ही सूखे अं कॉलेस्ट्रोल के लिए अंजीर के फाइदे अंजीर की पत्यों में हाइपो लिपिडेमिक प्रभाव पाया जाता है जिसके चलते यह ट्राइगलिस राइड नामक लिपिड सीरम के स्तर कम कर सकता है और अच्छे कॉलेस्ट्रोल में बढ़ोतरी कर सकता है वहीं एक अन्य रिसर्च इस बात की पुष्टी करता है कि अंजीर का सेवन करने से हानिकारक कॉलेस्ट्रॉल, ट्राइगलिस राइड और कूल कॉलेस्ट्रॉल के स्तर में कोई बदलाव नहीं होता इन दोनों अध्यनों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि कॉलेस्ट्रॉल के लिए अंजीर के क्या फाइदे हैं यह जानने के लिए अभी और शोध की जरूरत है पांचवा है लीवर के लिए अंजीर के फाइदे अंजीर फल के साथ-साथ उसके पत्ते भी सिहत के लिए अच्छे हो सकते हैं क्योंकि लिवर को स्वस्थ रखने में अंजीर के पेड़ की पत्तियों को कारगर पाया गया है इसकी पुष्टी NCBI की बेवसाइट पर प्रकाशित एक रिशर्च पेपर से होती है इस रिशर्च के अनुसार अंजीर की पत्तियों में HEPTO-Protective गुन पैजाता है जो हानिकारक तत्वों से लिवर की रक्षा कर सकता है स्वस्थ लिवर के लिए अंजीर की पत्तियों के पाउडर का सेवन किया जा सकता है इसके अलाबा अंजीर की पत्यों की चाय बनाकर इसके लाब लिये जा सकते हैं 6. Diabetes के लिए अंजीर के फाइदे अंजीर के पत्तों में ऐसे कई गुणकारी तत्व मौझूद हैं जो मधुमेह के रोगियों के लिए लावकारी है चुहों पर की गई एक रिसर्च से यह पता चलता है कि अंजीर की पत्यों में एथिल एसिटेट अर्क पाया जाता है यह अगनाशे की बीटा कोशिकाओं के जरिये इंसुलीन उत्पादन को उत्तेजित करके एंटी डाइबिटिक प्रभाव दिखा सकता है इसलिए अंजीर खाने के फायदे में डाइबिटीज से बचाओ भी शामील है डाइबिटीज के प्रभाव को कम करने के लिए अंजीर के पत्तों की चाय बना कर सेवन कर सकते हैं अंजीर की 4-5 पत्तियों को गरम पानी में उबाल ले और उसे उबाल कर पीए इसके अलाबा अंजीर के पत्तों को पहले सुखा ले और फिर पीस कर पावडर बना ले अब इस पावडर की चाय बना कर पीए साथवा है कैंसर से बचाओ में अंजीर के फायदे कैंसर एक जानलेबा बिमारी है और इसके इलाज के लिए ब्यापक चिकित्सा प्रक्रिया से गुजरने की जुरत होती है लेकिन खान पान और दिन्चरिया का ध्यान रखकर इस गंभीर बिमारी से बचा जा सकता है अंजीर का सेवन कैंसर से बचाओ में सहायक हो सकता है अंजीर का फल पेट और ब्रेश्ट कैंसर के खत्रे को कम कर सकता है एक अन्यशोध के अनुसार अंजीर के लेटेक्स में प्रोटियोलाइटिक एंजाइम पाया जाता है जिसमें एंटी कैंसर प्रभाव होता है इसलिए इसके प्रती कैंसर कोशिका लाइन संबेदंशील हो सकती है इससे यह अनुमान लगाया जा सकता है कि अंजीर का सेवन पेट में मौजूद कैंसर कोशिकाओं के विकास में बाधा पैदा कर सकता है चुहों पर किये गए एक रिसर्च के अनुसार अंजीर का लेटेक्स ट्यूमर के विकास को बाधित कर सकता है इसलिए नियमित रूप से अंजीर का सेवन करने से कैंसर से बचा जा सकता है आठवा है हड़ियों के लिए अंजीर के फाइदे अंजीर को कैलसियम, पोटेशियम और मैगनेसियम का अच्छा श्रोत माना जा सकता है अंजीर के गुणकारित तत्व हड़ियों पर प्रभावी तरीके से काम कर सकते हैं जिससे उनकी मजबूती बढ़ सकती है इसमें कोई दोई राय नहीं की हड़ियों के लिए कैलसियम जरूरी है यही कारण है कि हड़ियों की सेहत के लिए अंजीर खाने की सलाह दी जाती है क्योंकि अंजीर में कैलसियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है नाइन्थ है रक्त चाप के लिए अंजीर के फाइदे कई बैग्यानिक शोधों में इस बात की पुष्टी की गई है कि अगर नियमित रूप से अंजीर का सेवन किया जाए तो रक्त चाप को संतुलित रखा जा सकता है अंजीर में पाये जाने वाले फ्लेवोनोईड्स, फिनोल और पोटेशियम मिलकर उच रक्त चाप की आशंका को कम कर उसे संतुलित बनाए रख सकते हैं रक्त चाप को संतुलित रख कर अंजीर के योगिक क्रोनरी, हर्ट डिजीज यानि हिर्दै संबंधी पुरानी विमारियों से रक्षा में भी कारगर साबित हो सकते हैं हलाकि इसके कौन से योगिक रक्त चाप को किस तरह सामान्य रख सकते हैं यह जानने के लिए और शोध किये जाने की जरूरत है दसवा है उर्जा का श्रोत दिन भर की भाग दोड के लिए शरीर को उर्जा की जरूरत होती है इस उर्जा को कायम रखने के लिए भोजन के साथ अपनी डाइट में अंजीर को भी शामिल करना बहतर हो सकता है सूखे अंजीर में 249 कैलोरी पाए जाती है जिससे शरीर को प्रयाप्त उर्जा मिल सकती है इसलिए अंजीर खाने के फायदे में उर्जा कस्तर बहतर रखना भी शामिल है ग्यारवा है अंजीर के एंटी ओक्सिडेंट गुण गुणों के खान अंजीर को एंटी ओक्सिडेंट का प्रमुक स्रोत माना जाता है एंटी ओक्सिडेंट प्रभाव के कारण ही अंजीर शरीर में free radicals को खत्म कर कई तरह की बिमारियों से बचा सकता है अंजीर का सेवन करने से शरीर में एंटी ओक्सिडेंट की शमता बढ़ जाती है इससे एंटी ओक्सिडेंट शरीर में oxidative stress के प्रभाव को कम कर सकता है में अंजीर को जरूर सामिल करना चाहिए बारवा है यौन शक्ति के लिए अंजीर खाने के फायते जहां अंजीर के सेवन से तमाम तरह की बिमारियों से बचाव हो सकता है वहीं यह प्रजरन शमता और यौन शक्ति को बढ़ा सकता है NCBI की वेबसाइट पर प्रकाशित एक अध्यन के अनुसार अंजीर की पतियों का अर्ग शुक्रानियों की गुण बत्ता वो संख्या में ब्रिध्धी कर सकता है इसमें पाये जाने वाले एंटियोक्सिडेंट गुण शुक्रानियों को किसी भी प्रकार की शती से बचा सकते ह वहीं सूखे अंजीर के सेवन से महिलाओं की प्रिजरन शम्ता भी बहतर हो सकती है हाँ अगर किसी की समस्या गंभीर है तो उसे डॉक्टर से इलाद जरूर करवाना चाहिए तेरवा है प्रतिरोधक शम्ता में ब्रिद्धी के लिए अंजीर खाने के फायदे अगर हमारी प्रतिरोधक शम्ता अच्छी नहीं होगी तो कई बिमारियां हमारे शरीर को घेर लेती हैं इसलिए प्रतिरोधक शम्ता को बहतर करना है तो उसके लिए अंजीर का सेवन फाय पाया जाता है जिसमें युमिनो मॉडिलेटर प्रभाव होता है युमिनो मॉडिलेटर प्रतिरोधक शम्ता को बहतर करने का काम करता है इसलिए प्रते दिन अंजीर का सेवन करना फायदे मंद हो सकता है 14. जुडियों को रोकने में अंजीर के गुण चहरे पर असमय पढ़ने वाली जुडियां खूबसूरती पर दाग सावित होती है इससे बचने के लिए अंजीर का प्रियोग किया जा सकता है अंजीर के फल का रस स्किन मेलेनिन और सिबम के स्तर को कम कर सकता है साथ ही यह स्कि के लिए अंजीर के फाइदे अक्सर पोशक तत्यों की कमे के कारण बाल जहरना शुरू हो जाते हैं चुहों पर की गई एक रिसर्च के अनुसार नारियल का तेल और सोयबीन जैसे प्राकितिक तत्यों के साथ अंजीर को मिला कर तयार किया गया फॉर्मूला बीटा कैरेट के उत्पाद को बढ़ा कर बालों के विकास को प्रेडित कर सकता है वहीं एक रिसर्च में पाया गया है कि अंजीर की पत्यों का अर्क एंड्रोजेनिक अलोपीशिया जैसी समस्या से बचाओं में फायदेमंद हो सकता है इसमें मौजूद एंटी इंफ्लामेट्री और एं 10 बूंद अंजीर के तेल को मिक्स कर लें अब इस पेश्ट को अपने बूरे बालों पर लगाकर एक घंटे के लिए छोड़ दें इसके बाद अच्छे शैंपू से बालों को धो लें इससे बाल लंबे घने और मजबूत होंगे अंजीर के नुकसान अधिक मात्रा में अंजीर खाने की सलाह दी जाती है ताकि बलड गुलकोज वो इंसुलीन की मात्रा संतुलित रह सके इसलिए कम रक्त चाप वालों को इसका सेवन डॉक्टर से पूछ कर करना चाहिए वरना उनका रक्त चाप और कम हो सकता है समवेदन सील त्वचा वाले वैक्तियों को अंजीर खाने से एलर्जी भी हो सकती है इसलिए या खाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछ लें अंजीर का उप्योग अंजीर को फल के तोर पर या फिर सुखा कर दोनों प्रकार से खाय जा सकता है अंजीर खाने का सही तरीका यह है कि ऐसे ही खाएं य या फिर सलाद में डाल कर भी खाया जा सकता है इससे सेंडवीच और सलाद का स्वाद तो बढ़ेगा ही साथ ही जरूरी पोशक तत्व भी मिलेंगे ताजे अंजीर के फल को केक या फिर आइसक्रीम के उपर सजा कर भी खाया जा सकता है ताजे के मुकाबले में सुखे अंजी तत्वी मिलेंगे अंजीर का इस्तेमाल केक पूडिंग वो जैम आदी बनाते समय भी कर सकते हैं मुसली बार और दलिया बनाते समय भी सूखी अंजीर का इस्तेमाल किया जाता है यह अंजीर खाने के तरीके में शामिल है सूखी अंजीर को सूप में भी डाल सकते हैं विभीन तर सूखे अंजीर को प्रियोग में लाए जाता है चलिए जानते हैं कि दोनों तरह के अंजीर को सुरक्षित कैसे रखा जा सकता है ताजे अंजीर की सेल्फ लाइफ जादा लंबी नहीं होती इसलिए जब आप इन्हें बाजार से खरीद कर लाएं तो तुरंत जिप वाले पाउच या प्लास्टिक बैग में अच्छी तरह ढखकर फ्रीज में रख दें थोड़े से पके हुए अंजीर के फल को कमरे के तापमान पर रखा जा सकता है बस ध्यान रहे कि ये पूरी तरह पकने तक सूरज की किर्णों के संपर्क में ना आएं एक बात का ध्यान रखे कि ताजे अंजीर के फल जल्दी खराब हो जाते हैं इसलिए प्रयास करें कि इन्हें दो तीन दिन में खतम कर दें सूखे अंजीर को लंबे समय तक स्टोर करके रखा जा सकता है फिर चाहे आप इसे फ्रेज में रखें या फिर सूखी और ड्राई जगह पर रखें अंजी कैन खुल जाने के बाद इन्हें एक हपते में खत्म कर देना चाहिए अंजीर खाने का सहीत तरीका यह है कि इन्हें हमेशा धो कर खाएं अंजीर कहां से खरीदें अंजीर किसी भी सूपर मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं बहतर होगा कि अंजीर को खरीदने से पहले ज और विश्वास निये कंपनी के अंजीर का सेवन करें उमीद है कि अब आपको अंजीर के बारे में प्रयाप्त जानकारी मिल गई होगी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें दूसरों से शेयर करें और ऐसे ही आयरुवेदिक और स्वास्त से जुरी जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें इन्फोहब यूट्यूब चैनल फॉलो करें फेस्बुक पेज और अब आप अपने स्वास्त से जुरी सभी जानकारी हमारे वेबसाइट इन्फोहब4.com से भी ले सकते हैं